Manu Bhaker इस समय ओलंपिक के लिए तो जानी ही जा रही हैं, लेकिन manu bhakar अपने संस्कारों की वजह से भी जानी जा रही हैं। वाह क्या संस्कार हैं, ऐसा कह रहे हैं उनके बारे में लोग। जी हाँ, ज्योतिरादित्य सिंधिया से गिफ्ट लेने के लिए manu bhakar ने अपनी चप्पलें उतार दी। जाने क्या था खास तोहफा इस वीडियो में। ओलंपिक में मेडल जीतने वाली manu bhakar ने शुक्रवार को अपने परिवार के साथ केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मुलाकात की। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने manu bhakar को पदक जीतने पर बधाई दी। इसके साथ ही उन्होंने शूटिंग को लेकर लंबी चर्चा भी की। सिंधिया ने manu bhakar के कोच से भी मुलाकात की। पेरिस ओलंपिक में पदक विजेता manu bhakar से शुक्रवार को केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मुलाकात की। ज्योतिरादित्य सिंधिया से मुलाकात के समय manu bhakar का पूरा परिवार मौजूद था। सिंधिया ने उन्हें पदक जीतने पर बधाई दी। इसके साथ ही उन्होंने शूटिंग को लेकर भी चर्चा की। दोनों के बीच मुलाकात का ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर आप manu bhakar की जमकर तारीफ करेंगे। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने manu bhakar को ऐसा गिफ्ट दिया कि उन्होंने पहले अपनी चप्पलें उतारी, उसके बाद उन्होंने सिंधिया के हाथों से गिफ्ट लिया। ये वीडियो अब वायरल हो गया है। शुक्रवार को नई दिल्ली में manu bhakar केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मिलने पहुंची थी। manu bhakar के साथ उनका पूरा परिवार था। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने manu bhakar को एक तोहफा दिया और उनके साथ सभी लोगों के साथ चर्चा भी की। इस दौरान केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने manu bhakar को धातु से निर्मित विशेष गणपति की मूर्ति दी। गणेश जी की प्रतिमा को लेने से पहले manu bhakar ने अपनी चप्पलें उतारी और फिर गणेश जी की प्रतिमा को अपने हाथों में पकड़ा। हालांकि केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने भी इस दौरान अपने जूते उतार रखे थे। manu bhakar और उनके परिवार से केंद्रीय मंत्री ने लंबी बातचीत की। इस मुलाकात के दौरान manu bhakar के साथ उनके कोच जसपाल राणा भी मौजूद थे। केंद्रीय मंत्री ने अपने युवा दिनों के बारे में बताया कि वो भी शूटिंग सीखते थे। बता दें कि ज्योतिरादित्य सिंधिया राजनीति के अलावा खेल में भी अच्छी खासी रुचि, रुचि रखते हैं। कई बार क्रिकेट के मैदान में उन्हें खेलते भी देखा गया है। मुलाकात के दौरान ज्योतिरादित्य सिंधिया की पत्नी प्रियदर्शनी राजे सिंधिया भी उनके साथ मौजूद थीं। ये खास खबर आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने वीडियो को देखा, सराहा और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे, इस बात के लिए भी सभी देखने वालों का बहुत बहुत धन्यवाद। बस इसी तरह जुड़े रहें नई नई खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ।